बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel cooking and vlogging. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। आज हम बनाएंगे samosa cone की रेसिपी। ये samosa cone बनाना बहुत ही आसान है और घर में रखे हुए सामानों से आप इसे बनाकर रेडी कर लेंगे।
और
बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये samosa cone बनकर रेडी हो जाते हैं। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रखी है और उसमें मैं डाल दूंगी one tablespoon oil, one teaspoon ज़ीरा ऐड कर दूंगी, वन टीस्पून दरदरी पिसी हुई धनिया ऐड कर दूंगी और इसे एक मिनट तक का हम ऑयल में पका लेंगे। और फिर इसमें मैं ऐड करूंगी हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड कर दूंगी, वन टीस्पून चॉप किया हुआ अदरक ऐड कर दूंगी, वन टीस्पून दरदरी पिसी हुई हरी मिर्च ऐड कर दूंगी और इन सारी चीज़ों को एक मिनट तक का पका लूँगी। और उसके बाद मैंने इसमें बॉइल्ड आलू भी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने टू एंड हाफ टी स्पून नमक ऐड कर दिया है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी सी हरी धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो
जिस तरह हम समोसे की फिलिंग तैयार करते हैं उसी तरह मैंने इसे रेडी किया है। और अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी और इसे ठंडा कर लूँगी। उसके बाद यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप कॉर्न ऐड कर दिया है, वन फोर्थ कप गाजर ऐड कर दी है और वन फोर्थ कप ही मैंने यहाँ पर हरा बटाना ऐड कर दिया है। इन सारी सब्जियों को मैंने हाई फ्लेम पर ऑयल में फ्राई कर लिया था और इन सारी चीज़ों को ऐड कर देंगे और उसके बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे और वन फोर्थ टी स्पून जितना काली मिर्च पाउडर ऐड कर दूँगी और वन फोर टी स्पून जितना चाट मसाला ऐड कर दूँगी और वन फोर टी स्पून जितना गरम मसाला ऐड कर दूँगी। और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। ये हमारा जो मिक्सचर रेडी होगा ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनकर रेडी होगा। तो अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। और इसकी कॉर्न बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है
दो कप मैदा और इसमें मैं डाल दूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हम डाल देंगे अजवाइन और इसमें मैं डाल दूंगी टू टेबल स्पून के जितना ऑयल और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल को हमें मैदे में इतने अच्छे से मिक्स करना है कि हम इसे मुट्ठी में बांधे तो ये मुट्ठी आराम से बन जाइए। देखिए इसमें परफेक्ट ऑयल पड़ा है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक डो लगा लेंगे। डो हम ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगाएंगे ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड लगाएंगे। तो ये देखिए इसकी मैंने डो लगा कर रख दिया है। अब मैं इसे दस मिनट रेस्ट करने के लिए रख दूंगी।
और अब आटे को रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे लूँगी और इसे चार हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी और इसके छोटे छोटे पेड़े बनाकर इसे पतली रोटी के जैसा बेल लूँगी। इसी तरह से मैं दूसरा बॉल भी लूँगी और इसे पतली रोटी के जैसा बेल लूँगी। हमें इसे बहुत पतला बेलना है ताकि जब हम इसकी कोन बनाएं तो कोन हमारी टूटे नहीं। तो ये देखिए मैंने इसे भी बेल लिया है और और फ्राई पैन को मैंने लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया है और फ्राई पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका है। इसके ऊपर मैंने रोटी डाल दिया है। बस हल्का सा कलर चेंज होने के बाद इस रोटी को मैं पलट दूंगी और दूसरे साइड से भी बस हल्का कलर चेंज होने तक का इसे पका लूँगी।
तो ये देखिए अब दोनों साइड से अच्छा कलर चेंज हो चुका है। मैं इसे निकाल लूँगी और इसी तरह दूसरी रोटी को भी मैं सेक कर निकाल लूँगी। और जो हमने ये रोटी बना के रखी है इसे मैं चार हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी। इसी के हम कोन बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी रोटी के भी चार हिस्से कर लिए हैं। बस अब इसे हम रखते हैं साइड में। और यहाँ पर मैंने लिया है बेसन। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप बेसन लिया है। ऐड कर दूँगी वन फोर टी स्पून नमक, वन फोर टी स्पून चाट मसाला और वन फोर टी स्पून ही चिल्ली फ्लेक्स ऐड किया। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसमें पानी डालकर इसकी स्लरी बना लूँगी। तो ये देखिए इतनी थिक हमें इसकी स्लरी बनाकर रेडी करनी है। इसे मैं चम्मच से उठा रही हूँ तो अच्छे से चम्मच कोट हो जा रहा है। और यहाँ पर मैंने मैदे में पानी डालकर इसे घोल लिया है। और जो हमने कोन के लिए शीट बनाकर रेडी की है उसके ऊपर हम मैदे की स्लरी लगाएंगे और इसे अच्छे से फोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रही हूँ इसे अच्छे से प्रेस करते हुए हमें इसकी कोन बना लेना है। और बहुत आसानी से ये देखिए इसकी कोन बनकर रेडी हो जाती है। तो ये देखिए इसकी कोन बनकर रेडी हो चुकी। बस इसी तरह से मैं सारी शीट की कोन बनाकर रेडी कर लूँगी। एक कोन मैं आपको और बनाकर दिखाती हूँ। कोन की शीट लेकर इसके ऊपर मैदे की स्लरी लगा देना है। फिर इससे फोल्ड करते हुए एक दूसरे पर हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसे चिपका कर इसकी कोन बना लेनी है। बड़ी आसानी से ये कोन बनकर रेडी हो जाती है। तो ये देखिए मैंने दूसरी कोन भी बनाकर रेडी कर ली है। बस इसी तरह से मैं सारे कोन बनाकर रेडी कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सारे कोन बनाकर रेडी कर लिए हैं और अब मैं लूँगी स्टफिंग और इस कोन में अच्छे से डाल दूँगी और इसे अच्छे से चम्मच से प्रेस करूँगी ताकि ये कोन के अंदर तक स्टफिंग भर जाए। तो ये देखिए मैंने बहुत अच्छे से स्टफिंग को भर लिया है। और अब कोन को लेकर मैं बेसन की स्लरी में डिप करूँगी और यहाँ पर मैंने लिया है ब्रेड क्रम्स और इसमें मैं अच्छे से कोट कर लूँगी। इससे हमारे cone samosa बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। तो ये देखिए बस इसी तरह से मैं सारे कोन बनाकर रेडी कर लूँगी। दूसरा कोन भी मैं आपको बनाकर दिखा दे रही हूँ। दूसरे कोन में भी मैं आलू के समोसे की स्टफिंग अच्छे से प्रेस करते हुए भर दूँगी और फिर से इस कोन को मैं बेसन की स्लरी में डिप करूँगी और इसे अच्छे से ब्रेड क्रम में कोट कर लूँगी। तो ये देखिए ये हमारा cone samosa बनकर रेडी हो जाता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस और देखने में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगता है ये। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे कोन बनाकर रेडी कर ली हैं और ऑयल भी मैंने गरम करने के लिए रख दिया है और ऑयल को मैंने मीडियम गरम कर लिया है और उसमें मैंने कोन को ऐड कर दिया है और कोन को अलटते पलटते हुए मैं अच्छा गोल्डन कलर मार्क्स आने तक का फ्राई कर लूँगी। और अब कोन समोसे पे अच्छा गोल्डन मार्क्स आ चुका है। अब मैं इसे ऑयल से बाहर निकाल लूँगी। तो ये देखिए टेस्टी टेस्टी और डिलीशियस samosa कोन बनकर रेडी हो चुका है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए samosa कोन बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी हमारे ये cone samosa बनकर रेडी हुआ है। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।